So hello and welcome guys आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं पाल वर्ल्ड एक अनोखा गेम भाई जिसमें बहुत सारे पोकेमोंस और बहुत सारे अलग अलग टाइप की प्रजातियां रहती है और इनके साथ आप वो सारे एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हो जो के शायद आपने रियल पोकेमों गेम में एक्सपेक्ट किया होगा एश कैचप से जो के अपने बहुत सारे पोकेमोंस के साथ बहुत सारी चीज़े करता था लेकिन ये बहुत अलग है तो भाई आज हमारा जो मोटेव रहेगा वो रहेगा जितने जादा हो सकते हैं पोकेमोंस को पकड़ना और भाई इसमें आपसे कुछ ऐसी टिप्स पी शेयर करूँगा जो कि आपको बहुत हैल्प करेंगे तो ये वाली बेल बजा कर मैंने पूरी टीम को इंफर्म कर दिया है कि मैं जा रहा हूँ शिकार पे तो तुम लोग घर का ध्यान रखना घर मैंने बहुत ही आली शान बनाया है इसके लिए आपके कमेंट की जरूरत होगी कि आपको घर कैसा लगा घर आपको मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में नहीं एक अलग वीडियो में अलग स्पेसिफिक बना हूँ इसके लिए इसना आपको बता हूँ गर बनाया कैसा है तो भाई अभी मुझे मेरे शिकार मिल गए है तो इनकी पावर हो जाती है बहुत कम और अगर आप इनको पीचे से अटाक करते हो तो आपको अपको एटलीस्ट एटलीस्ट फॉर्टी पॉसंट जादा चंस होते है कि आप उस पोकेमोन को पकड़ पाऊगे तो दो केटीवा हो गए है यह है लैंबल केटीवा का मैं आपको बता दू बहुत ही जादा एग्रेसिव होते है बहुत ही जादा कावर्ट भी होते है डरे बे होते है हमेशा और भाग जाते है जगए से लेकिं सिर्फ तब भागते है जब उन पर अटाक होने वाला होता है यह मेरा तीसरा Pokemon है Lamble, आज मैंना कम से कम साथ Pokemon पकड़ने हैं, और भाई आप लोगों को मैं दिखाऊंगा, कि आप नॉर्मल Pokemon जिने पकड़ते रहोगे आपकी XP उतनी जादी बढ़ती रहेगी, यह I think Cativa बहुत easily मिल जाएगा, कुछ Pokemon था बहुत easily आपको मिल जाते हैं, आप उनको एक बड़ा पकड़ लेते हो तो, भाई यह 4 है, चार में से तीन Cativa और एक Lamble मैंने पकड़ लिया है, तो भाई मेरे को अभी तीन Pokemon और चाहिए, और भाई इस वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो battle, जोके श्याद आप लोगों ने अभी किसी औ वीडियो में नहीं देखी हूँ कि क्या होता है जो आप बेस बनाते हो ना, तो बेस पर अटैक करने के लिए भी बहुत सारी अलग अलग यह क्या है भाई, यह तो बहुत ही अलग टाइप का Pokemon है, चार परसंट चंसे मैं, लुवाई में रिस्क, पिछली बार पिल गया था, अगर आप लोगो ने देखा, छोटी सी जलग देखे कि पूरा तो मैं दिखाऊंगा नहीं, वीडियो के लिए रखा हूँ है मैंने वो, उसकी एक वीडियो अलग से बना हूँ है, पूरा कैसे बनाया मैंने, और वाई कैसे पूरा का पूरा डिजाइन आप भी कर सबते हो, तो वीडियो गर आपको पसंद आ रही है, सिर्फ यह नहीं, पहले वाली भी, यह वाली भी और आगे आने वाली भी, तो आगे आने वाली वीडियो के लिए लाइक दरू कर लेना, और सब्सक्राइब दरू कर देना ता कि आने वाली वीडियो का आपको नोडिफिक्शन मि बाइ फिलाल है न मेरे पास जितने भी पोकेमोन थे वो सारे कैसारे मैंने आपर खाली गरती है अपने पाल बॉक्स में और मैं सिर्फ एक कैटिवा रखूँगा ना इन लेवल खा करता है के टीवा बहुत सारे पत्तर बगरा तोडता है लेंग एक चीजे इकठा करके लाता है और बॉक्समें रख देता है तो यह लोग जना हमेशा काम करते रहते हैं और इनके लिए आपको फूट बॉक्स हमीशा रखना है फूद बॉक के अंदर आप आपने आप आते हैं खाते हैं और बिल्कुल फिट रहते हैं तो भाई अभी फिलाल मेरे पास 15 से जादा पाल सफायर है जिससे कि मैं पोके मॉंस टॉकर सकता हूँ और यह मेरा पूरा का पूरा बेस है सामने की तरफ मैंने खेती भी गर रहे हैं एक सेटप लगा रखा है जिसमें ट्राप है बागी लोगों को है कोई अटेक करने आएगा तो अब यह वही पोकेमान है इसने में से रस्ता पूछा था तो इसके पीछे बीचे जलते हैं और सो तो कभी भी रिग्रेट नहीं करोगे इस वाले केटिवा को डर लग भाग गया लिखी है लेकिन देसे इसको दिखा ना कि एक और केटिवा हम इस पर अटेक कर साथे इन ने अटेक करना स्टार्ट कर दिया और स्पीड थपड चला रहे दोनों हातों से इनके लिए मेरा इन लगे इसको दो केटिवा को निप्टाने में है तो अब यह दोनों केटिवा गिर गए है अगर आप किसी केटिवा को मार देते तो आपको मिलती है थोड़ी सी बैरी जोके किसी काम की नहीं है अभी मैं हूँ बिलकुल समुद्र वाले एरिये बे इसी के पास बहुत सार करेगा शांत को शांत नहीं इसको तो पर्मनेंट शांत कर दिया है केटिवा ने ओ शिट इसको पकड़ने की फिराक में था मैं बट यह तो चला गया हाथ से फानली अभी तक हमने पांच पोकेमोन पकड़े है जिसमें से चार थे केटिवा और एक था लैंबल तो इस टाव तो यह उपर की लोकेशन काफे टेम्स में आया नहीं उपर यह बॉइ है अगर यह इसने बहुत है कि इससे बहुत है इससे बहुत है पात बताओ अगर मुझे और अच्छे यह पोकेमोन पगड़ने तो कहां जाना पड़ेगा तो वह कहता था पहली बात तो अभी रात होन है उससे तरको बहुत जादा वुल मिलेगी तो वह तो तो जरूर लेना तो मैंने इसकी बात तो मान ली और भाई अभी मैं जा रहा हूँ अपने बेस की तरफ क्योंकि अभी शाम हो चुकी है और रात होने से पहले मेरे को बेस महुचना है यह मेरा बेस और यह मेरे घर की इसको कोई नजर नहीं लगाएगा विकास यह मैंने बड़ी महनत से बनाई है अब यहां से मैं जाऊंगा सीधा नीचे कि घर मैं आपको दिखाऊंगा अलग वीडियो में बिलकुल स्टार्टिंग से कि मैंने कहां से बनाना स्टार्ट किया कहां पे एंड हुआ हूँ और पिलाल के लिए मेरा जो केटीवा है उसने काफी सारा काम करके एंप रखा हुआ था पत्थर वर्ता थोड़के रखे हुए थे तो इनको मैं टैप्चर कर लेता हूँ अब इसके बाद चलते हैं अपने बेस पर क्योंकि अब हमें सोना भी है यह एक हमारा पाल गियर आर भी अब लेट कूला हुआ था तो यह इरा फेल लेंबाल बी आनडर गूमरा जल्दी नियकल बहिए और निकल सो नहीं को कचच कचच कच नीचे मिर खुरात का अजाना साइव तो यह निकल जाना बाहर गट्सक्राइए बन्द तो भाई यह वाला गट्विमम्न कर देते इह भाईता जाने भाई काम पर तो पकनल कर तो इतर आ तब तक आपको पूरी रात बाहर खड़े हो के बितानी पड़े कि और भी आग के पास वरना आपको सर्दी हो जाएगी और उसके वाइसे आपकी पावर बहुत जादा गिरती है पूरी रात निकल जाएगी और आप अराम से अपना गेमपले दुबार स्राट कर सकते हैं तो सुबह उटके मैंने बनाए हैं एरो के सेट ये तीन का सेट होता है इसको हम कुद क्राफ्ट करते हैं और उसके बाद धनुशन ने अलड़ी बना रखा था अर ये अरोज लेकर हम लोग जाएंगे शिकार करने के लिए अरोज मैंने क्यों बनाए हम बताता हूं कि अब इस पार्डी पे आया है तो नीचे मैंने एक देखा बहुत ही तगड़ा पोकेमोन वाइट कलर का शीप था लेकिन ही अप्रेड़ेड़ी था टैन लेवल पे त मतलब ये समझ लो कि ये बॉल के अंदर एक सेकंड के लिए भी नहीं गया अभी देखरों कि पूरी कोशिश कर ली मैंने नाइटी नाइटी नाइन परसंट था एट परसंट चांसे से मैंने गलत वेक दिया ये पचास परसंट तक पॉजिटिव होने के बाद ये वापास आगया यार अब दुबारा ट्राइ करते हैं नहीं वाई तनी देवर तो लुटा देगा वो मैं देखरों मेरा केटीवा जो है वो दस लेवल के बिढ़ गया कुद को डेंजर में फील कर रहा है वो डरा हुआ सा है मैंने फले खाना ना किला दिया ठीक से खुद को भी और आगया पावर हमारी जल्दी से वापस हाजए इससे फोड़ी जी वूल मिली है इम सो सॉरी तरको मारना बिल्कुल नहीं चाहते है तो वारी टीम में आड हो जाए यह कुछ से माया पुरा और यहां इसकी हाला देखके बाग गया वापस कि इसकी हाला तो उसके तो मेरी तो लाइक करना पड़ेगा और भाई यह मेरी बॉल हो गई वेस्ट और यह तो पहले ही मार दिया कर रहा है और इसको उन पगड़ सकते है और यह बिल्कुल सीमी है तो अगर इसको पगड़ दो तो प्लीज लाइक कर देना 98% चांसे थे बॉल पेकी और बहुत अराम से मिल गय और भाई इसके बाद हमारे बास जो उस बंदे निए सजेस के था या तावर के बास कर वेइड की वॉल इसके वैप Exclusive है बॉल है बहुत जादा तो इससे वुल मिल सकता है मैं 23% chances थे भाई ये निकला है वार और भाई सीधा attack कर रहा मेरे पर लेकिन कटीवा ने तभी पूरा मोर्चा समाल लिया भाई 89% chances हो गए ते एक हमले में देखरो 23% chances थे वर्स्ट तो इसने कटीवा ने एक हमला गया और तिदा 89% chances हो गए ते इतना weak कर दिया था उसको कटीवा बहुत strong है हमारा तो ये था हमारा 7th Pokemon जिसमें के हमने 4 कटीवा capture किये हैं एक हमने capture किया है Lamble एक हमने वो brown color का Pokemon capture किया उसका नाम मेरे को अभी नहीं पता है मैं आपको बता हूँ आगे वीडियो में और एक मैंने ये वुल वाला क्या Pokemon capture किया है इसका मुझे नाम नहीं पता है इसका मैं आपको अभी नाम बता दूँगा बैकोल मिला कि मैंने 7 Pokemon हो गए है let's see अगर हमें और Pokemon मिलते हैं तो हम try जरू करेंगे लेकिन I think मेरे Palsaphyr भी खतम हो गए है इसको Palsaphyr और एड़ करने के लिए मुझे जाना पड़ेगा बेस पे तो हम चलते है Speed Tower की तरफ से fast travel करेंगे और ये है हमारा base ट्रैवल जैसे करोगे अब यहां से लेकिए अपने पाल बॉक्स के पास आ जाओगे हमेशे यहीं पर spawn हो गया बॉक्स ओपन करके भाई इसको में लगा देता हूँ जितने यह Pokemon में पास है तो बैए एक का नाम है Gumus जो के ब्राउन कलर का है और यह से लगता है जिसे के बैरी हो बैरी हो इसको आपने नट बोल सकते है वोल नाट और दूसरा है हमारे पास Kremis जो के वोल वाला Pokemon है तो बैए मैंने अपने base पर अभी 5-6 Pokemon रखे हैं जो के सारे के सारे अलग-अलग टाइप के है अब 6-6 Pokemon ऐसे हैं जो अलग-अलग टाइप के हैं और इनके साथ ना यह अलग-अलग चीज़े कर सकते हैं यह हमारा Kremis व्योंकि बहुत ही शांत दिमाग का है और भाई इसके जो प्लस पॉइंट लिकारन वो है हार्ड अट वर्क तो यह हार्ड वर्किंग बहुत है लेकिन बस हमने बहुत जादा घायल करके इसको capture किया तो time लगीगा रिकावरोन में यह मेरा लैंपल हमेशा काम करता रहता यार यह कुछ ना कुछ उठा कर लाता रहेगा और लाक एक capture करता रहेगा बॉक्स के अंदर फिलाल में एक इन्फोमिशन मिली है कि जितने भी जो हमारे खूफिया दोस्त है अलग लोकोशन पर उन्होंने किसी से बात करते भी सुना है कि हमारे पास है कुछ लोग अटैक करने आने वाले है और यह सीक्रेट सोसाइटी के लोग हैं एनुमिनार्टि की गैंके इन्होंने क्या किया कि हमारे गैंक पर अटैक करेंने हैं ह्मारे बेस बर और बहुशना कुछ उछे लेकर जाने बाले है इनको हमारी जो प्रोग्रेस है उससे थोड़ी सी चिड़न है और मुझे नहीं गगता कि हमारे पर ऐसा कुछ है जो इनको चाहिए होगा गुमस जो मैंने छोड़ा है बेस पर वो सीधा जाकर वहां पर काम कर रहा है खेती में सिंदिकेट स्काउटिंग पर वहां अरे इनको बचाने के लिए न मुझे अपने बेस पर रखना पड़ेगा सिर्फ और सिफ केटीवा एनो मैंने आपको बताया था कि केटीवा आपु लेकिन इस थीपताइ रिपार में बरतीफ जिपिता इंको लगता इनको अटक होने बाला है जो इनको फिस बता शाल था कि धर बकुल भी डर रूर ही है यह बहुत अग्रेसिव है और इनका अग्रेसिव साइब को अभी दिखाता हूँ इनको नीचा आने तो इपर यह कोई पोकेमोन नहीं है और यह कोई अजीब से लोग नहीं है यह प्रॉपर वेल ड्रेस्ट इंसान है जिनका मुझे लगता कुछ ना कुछ अथियार भी होंग अग्रेसिव नहीं है और यहां पर यहां से वह एंटरी करेंगी अश्या चावी तो आगी नहीं रहा अभी डर रहा है पर जैसे अटेको ना यह पर पहले आया गया देखने करने के लिए भाई यह लोग देखरो बैट अगेर अगर एक किमार गन भी है यार इसको तो मारू पर दो जाओ लेगिन ऐखने मेरे सारे के सारे करतिया ऐ अटाक स्टार और यह लास्ट वाल इसका गन है और फिर दो गोले चला दी मेरी पावर होगया यार यह तो राइमी मोगया यार पाइब यह देखरे हो कितने चालग है यार वो लोग मर गए है उनमें से जो-जो जहाँ बहुत खामकी चीज है, केटिवा बहुत सईचीज है, इनकी लाशो बढ़ता तिकाने लगा जाते हैं, दक्का मार की डाल देता हैं, चलो बहुत नीचे जलो, यह सीक्रेट सोसाइटी के लोग हैं, इनको सीक्रेटी रहना ज़रूरी है, बाहर ना आज पानी के, चलो पानी में चलो, वैसे भी वाला पानी ने पीते हैं, जरने वाला पानी पीते हैं वैस विलाल के लिए हमारे पास अल्मोस नहीं, ये बचा हुआ है, इसको भी डाल दें पानी में वह पहले वाला तैर रहा है, चखरी गूम रही है उसकी अब भाई, इसके साथ हमने ये कर दिया है, पानी में डन, तीन लोगों के लाशे लगा दिया ठीकाने में, बाकियों को छोड़ो और ये भाला चलाने के प्रैक्टिस भाई, ये पोटली पड़ी थी एक पाल सफायर भी इनके बास, मीन्स अगर हमारे कुछ पोकेमोन थोड़ से वीक हो जाते, तो क्या ये लोग पोकेमोन को पकड़ कर ले जाने वाले से मीन्स हमारे बेस पर जो पोकेमोन होंगे, क्या उन पर अटाक करके ये अमने साथ ले भी सकता है अगर ऐसा है, तो भाई, मुझे भी बाकी लोगों के बेस पर अटाक करना है मैं भी पोकेमोन लेकर रहा हूँगा, बहुत सारे केटीवा लेकर जाँगों साथ में पोकेमोन को वापस रिप्लेस कर देते हैं, और भाई, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको बेस का सेटप पसंद आया होगा और यह लकडी अगर कैसे बनाया अगर यह जाना चाहते है तो प्लीस कमेंट करके बता देना और मैंने अपनी पिछली दो वीडियो में भी बूला है कि भाई जो भी मेरी इस वीडियो के बीच में कमेंट करके बताएगा कि मेरा जो सीक्रेट कोड है वो है 1506 मैं उसको यह गेम फ्री में दे दूँगा मैं भी फ्री वाला यह गेम खिलरों मैंने खरीदा नहीं है अगर गेम फ्री में चाहते हैं तो प्लीज कमेंट करके बता देना और फेस्बुक पर जागर जरूर फॉलो कर देना मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई